नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बिना फॉर्म, बिना लाइनिंग, बिना चैन के स्टोरेज बैक बनाने का एक बहुती आसान और नया तरीका बताऊंगी, तो वीडियो को लाश तक जरूर देखिए, और इसके लिए में गिफ्ट में मिले पैंट पीस का यूज़ काफी टाइम से मेरी अलमारी में वेस्ट पड़ा है, तो इससे हम स्टोरेज बैक बनाएंगी, यह काफी मजबूत और मोटा कपड़ा है, आप इसके लिए किसी भी कपड़े का यूज़ कर सकते हैं, तो चलिए बनाना सुरू करते हैं, आप सबसे पहले में इसमें से एक र प्रेंथेस के 52 इंच, वेर्थेस के 16 इंच, अब इसी साइज का हमने राइस बैग में से एक पीस कट कर लिया है, यह देखिए, इसकी लंबाई भी कम पड़ रही थी, तो इसमें भी हमने जोड लगा लिया है, अब इसकी सीद्धी साइड नेचे की तरफ रखेंगे, यह बराबर यहां से, यहां पर हम ओल पिल लगा लेंगे, अब देखिए, हम एक निसान यहां पर लगाएंगे, और थोड़ी दूरी पर दूसरा निसान लगाएंगे, अब देखिए, इस निसान से इस तरफ घुमाते हुए, इसके चार उतर यहां से, इस निसान तक स्लया इस निस्सान से घुमाते वए इस ले लगा लिए him अब हम इस के अ कॉर्मर कट कर लेंगे अब इस यहां से पलट के सीधा लेंगे आज मेरे देखिये अब इस कपड़े को अंदर कफोल करते वेрь मेरे इस तरह बलाइब दिलकोल किनारे किनारे पर इसकी चारत्र रर्व घुमाते वे सलाय लगा लेगे देखिए दखिए। अब इसे अलग रख लेगे। अब देखिए सेम सायज के कपड़े के दो पीस हमने और लिए हैं 12 x 12 inch के कपड़े की पीसिस आइए और सेम साइज के ही दो राइस बैक में से पीसिस कट किया है हमने अब इन्हे भी सेम इसी तरह किस त्यार कर लेंगे देखिए सेम तरही से में दोनों पीसिस त्यार कर लिए है यह देखिए अब इन्हें लग रखेंगे बड़ा वाला पीस लेंगे अब इन्हे लेंगे एक पीस लेंगे इस तरह रखेंगे कि यहां से यहां तक यहां पे निसान लगा लेंगे जहां तक 20 आ रहा है यह देखिए अब इस निसान पे रखेंगे फिर से इस तरह बराबर अब देखें आप और फिर लगा लेंगे अब इससे लेंगे इससे विश्टर रखेंगे यहां से बराबर एक निसान लगा लेंगे अब इस निसान पर रखेंगे इस तरह और पर लगा लेंगे अब देखिए यहां से सिलाई के लिए जगा छोड़ते हुए यहां से यहां तक निसान लगा लेंगे यहां से भी सिलाई के लिए इतना कपड़ा छोड़ देंगे अब देखिए इस निसान से मिलकुल किनारी किनारी पर इस निसान तक सिलाई लगा लेंगे इधर भी निसान लगा लेते हैं, इसमें भी इस निसान से बिल्कुर किनारी किनारी पे इस निसान तक सलय लगा लेंगे, यह देखिए इस निसान से इस निसान तर, और भी निकाल देंगे, अब देखिए से इस तरह पकड़ेंगे, यहां से बराबर, इस तरह, यहां से यहां तक स्लाई लगा लेंगे, इससे पकड़ेंगे, देखे इस्तरे, यहां से यहां तक स्लाई लगा लेंगे, यह देखे, यहां से यहां तक और यहां से यहां तक, अब इससे यहां से पकड़ेंगे, इस्तरे, देखे इस्तरे से बिल्कुल किनारी कनारी पी यहा पिर इस तरब से पकड़ेंगे इस तरह बिल्कुल किनार किनार भी यहां तक सलय लगा लेंगे यह देखिए चारो कॉनर हमने जोड़ दियें यह देखिए अब इसे पलटके सीधा कर लेंगे इस तरह से से फोल्ड करेंगे एक निसान लगा लेंगे इन दोनों के सेंटर में इस निसान लगा लेंगे 5 इंसंतर निशान लगा लेंगे एद शेखो। अलग रक देंगे आफ देखियो कप्ड़े का पीच और लेंगे क defenses की 12 इंच स्पप्वीड़ेस की 4 इंच अब शे इस तरह फोल्ड करेंगे फिर से फोल्ड करेंगे और सेंटर से फोल्ड करते हैं पूरी पट्टी में सलाय लगा लेंगे ये देखे हैं हैंडल हमने त्यार कर लिया है अब इससे लग रखेंगे इसे लेंगे अब देखें सेंटर के निसान पिंचरे को रखेंगे बिरकुर सीधा थिरेंज तक खीच ल अब यहां से भी ह्जंद्र की दरप खोल्ड करेंगी इसने सान पर रखेंगे यहां भी और लगते हैं ऐसे हैं अब अब टाक लंगे और यहां पी ऑंडिन छाधन का लाई यह देखिए अब उसमानल अब यह व्यूफ़ इसके लाइच करेंगे यहां रखेंगे इसका दूसर पीस यहां पे रखेंगे यह देखे, अब इसकी चारफ सलाहे लगा लेंगे अब इससे इस्तरे बंद करेंगे बराबर अब नहीं पकड़ेंगे अब इसके एक पीस लेंगे इसके फ़ल्का से टच करेंगे इस तरह पकड़ेंगे अब इससे शोड़ा लेंगे हां से यहाँ पर एक और पिल लगा देते हैं इसके चारतर तरह लगा कर इससे जोड़ लेंगे फिर से बंद करेंगे इसतरे से इसे लेंगे इसका दूसरा पीज इसमेर टच करेंगे इस तरे पकड़ेंगे अब इससे खोड लेंगे यहाँ में फी अब अर्पिन वैंगा कर तधार अके चार्टरब स्लाही लगा लेंगे देखिए वलकोर हम ने आठेच कर ली है मैं इस इसमें आप ब्लैंक्टर रख सकते हैं, सर्दी गर्मी कप्रे रख सकते हैं, अब इससे बंद कर देंगे, यह देखे हैं हमारे बैग विलकूर रेडी है, अब इसका मैं जरूर बता जती हूँ आपको, इससे आपको इसकी साइज का पता चल जाएगा, विर्थेस की 15 इंच, लेंद इसकी 11.5 इंच, और हाइड इसकी 11.5 इंच है, यह देखे, ओर हाइड आपको, ऑाइब शापको, और हाइब हुआ्प। उन्खावड़ का इससे का शाब कावाड़ का जाएड़ का जाएब काure हूआ है, यह देखे, जर शाली है, अज कर दोकर दोपी, बंस आपको.